चाय से होने वाली कई बीमारिया जैसे एसिडिटी, मुहासे, नींद, कमाना, घबराहट, लूज, मोशन तथा चाय को बार-बार गर्म करके पीने से कौन सी बीमारी बनती है जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहे हेलो दोस्तों जानते हैं चाय से होने वाली बीमारी ब्लड प्रेशर, खूब दूध वाली चाय ज्यादा पीने से कौलेस्टरॉल और सैचुरेटेड फैट बढ़ता है, जिससे आर्टरी सिकुर जाती है और ब्लड प्रेशर का लेवल बढ़ सकता है एसिडिटी, चाय में कैफीन होता है, जिसकी वजह से पेट में गैस बनती है, पेट फूलने की प्रोब्लम होती है, इससे आंतें भी खराब हो सकती है, कुछ भी पचाना मुश्किल हो जाता है, मुहा से चाय की आदत हॉमोन का बैलेस गरबढ कर देती है इससे एकने यानी मुहा से और पिंपल जैसी समस्या होने लगती है, नीन्द कम आना, कैफीन की वजह से नीन्द पूरी नहीं होती इससे स्ट्रेस, बेचैनी और चिर्चिरापन जैसी कई दिक्कते हो सकती है, अलस, अलस होने का रिस्क रहता है, पेट की अंद्रुनी सतह में जख्म होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, हड्डियों को नुकसान, चाय में कैफीन और निकोटीन दोनों होते हैं, ये हम Hydration, दूद वाली चाय में मौजूद कैफीन शरीर के पानी को सोख लेती है, इस वजह से पानी की कमी शरीर में होने लगती है, धबराहट, चाय में टैनिन पाया जाता है, इसकी वजह से कई बार बहुत चाय घबराहट की वजह भी बन जाती है, लोग कई बार ठंडी चाय या बहुत देर तक रखी चाय को दोबारा तेबारा गर्म करके पी लेते हैं, इससे क्या होता है? बार बार चाय गर्म करने से इसमें बैक्टीरिया बढ़ जाती है, जो शरीर के लिए अच्छा नहीं है, बीमारी बनाने का काम करती है, चाय के तुरंत बाद पानी पीने के दोनों पर मिश्रन से होने वाली बीमारी, इंडाइजेशन अलूज, मोशन, सर्दी जुकॉम, गले में खराश, नाक से ब्लीडिंग, दातों में सडन, पीलापन, सेंसितिविटी, कुछ लोग एक ही चाय पत्ती को बार बार ओबाल कर पीते हैं, एक ही पत्ती को बार बार पका कर बनी चाय पीने से शरीर पर धीमे जहर जैसा असर होता है, ये शरीर के लिए हानिकारक है, खाना खाने के बाद तुरंत चाय ना पिये, ऐसा करने से डाइजेस्टिव सिस्टम कमजोर हो जाता है, जिससे खाना अच्छे से पच नहीं पाता है, एक दिन में दो चाय स सुबा शाम पी सकते हैं